हेलो गाइस, जैसा कि English typing without any laptop and monitor में मैंने इस topic में मैंने अपने पिछले वाले वीडियो में Lesson one में Home row key के बारे में बताया था, Home row key का प्रैक्टिस करवाया था, Home row key alphabet से कुछ रिलेटेड वर्ड को पिक करके वर्ड बनाया गया था, उसका भी मैंने keyboard के साथ प्रैक्टिस करवाया था। जिसने भी मेरा वो वीडियो नहीं देखा है, मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में पड़ा हुआ है Typing नाम से, वहाँ देख ले। और मैंने इसमें वो भी बताया था कि बीस दिनों में आपकी Typing speed चालीस प्लस हो जाएगी अगर आप Lesson wise कीजिएगा। तो आज का हमारा topic है English typing without any laptop and monitor. क्या topic है दोस्तों? English typing without any laptop and monitor lesson two. क्योंकि Lesson one मैंने अपने पिछले वाले वीडियो में बताया हुआ है, वो मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में पड़ा हुआ है, आप जाके वहां पे देख लें, ठीक है। Lesson lesson two upper row key के बारे में, इसमें आज क्या पढ़ेंगे? Upper row key के बारे में। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मिथिलेश जायसवाल, मैं आप सबका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल Quick Learning पे। चलिए बढ़ते हैं हम अपने topic की तरफ। आज हम अपने topic में देखेंगे Lesson टू में upper row key पे आ, की में लेफ्ट हैंड की ओर Q W E R T R alphabet को और राइट हैंड में देखेंगे P O I U Y U alphabet को। इसे किस दिन टाइप, इसे क्या करना है, इसे फाइव डे टाइप करना है। क्यों? क्योंकि Lesson one में मैं एक बार फिर से रिवीजन कर देता हूँ Lesson one का। Home row key, इसमें मैंने लेफ्ट हैंड की इधर left hand and right hand right hand, इसमें मैंने लेफ्ट लेफ्ट हैंड की इधर A S D F space semicolon L K J H, फिर A S D F G F space right hand की इधर semicolon L K J H J, फिर G F D S A space, फिर H J K L semicolon semicolon. इसे आपको करना है फर्स्ट डे, फर्स्ट डे में इसे करना है सेकेंड डे, इसे करना है थर्ड डे, थर्ड डे, और एक फोर्थ डे भी मैंने उसमें बताया था।
फोर्थ डे में मैंने क्या बताया था, यहाँ से लेके यहाँ तक जितने भी alphabet आते हैं उस alphabet को पिक करके कुछ वर्ड बनाए गए थे जिसमें आपको वन मिनट में वो टाइप करना था, जिससे आपकी स्पीड और भी बेहतर हो जाती, किसकी, Home row key की। ठीक है, तो ये करना था आपको फोर्थ डे में। आज हम लेसन टू में upper row key के बारे में बात करेंगे, उसमें जो alphabet आ रहे हैं उसे करना है आपको फाइव डे फिफ्थ डे में। ठीक है, फोर्थ डे उसके बाद फिफ्थ डे में आपको ये alphabet का प्रयोग करना है। किस alphabet का, तो लेफ्ट हैंड की इधर जो टाइप करेंगे वो Q W E R T R का करेंगे स्पेस, राइट हैंड की इधर जो टाइप करेंगे वो P O I U I U का करेंगे। ठीक है, इसे फिफ्थ डे टाइप करना है। उसके बाद सिक्स डे में T R E W Q का टाइप करेंगे space Y U I O P का टाइप करेंगे, इसे करेंगे सिक्स डे में। आप देखें तो इसका ये रिवर्स है, इसका ये क्या है, रिवर्स है। और एक चीज, जिस alpha Q W E R T R और P O I U Y U ये alphabet को कहा जाता है upper row key. ठीक है, और home row key A S D F semicolon L K J H G, इस alphabet को कहा जाता है Home row key, जो कि मैंने लेसन वन में बता चुका है। फिर लेसन टू में लेसन टू में Q W E R T R space P O I U Y U इसे फिफ्थ डे में करना है। और उसके बाद T R E W Q space Y U I O P इसे सिक्स डे में करना है। आप एक देखें तो ये इसका रिवर्स है, ये इसका कौन सा है, रिवर्स alphabet है। तो चलिए अब हम सिक्स डे का टाइप करेंगे। उसके बाद सेवंथ डे में हम यहाँ से लेकर के यहाँ तक जितने भी alphabet लिए गए उससे रिलेटेड उसे उस alphabet को पिक करके कुछ वर्ड बनाए गए हैं जो कि टू लेटर के हैं, थ्री लेटर के हैं, फोर लेटर के। इसे टाइप करना है हमें सेवन डे में। ठीक है, तो इसमें देख लेते हैं कौन कौन से वर्ड आते हैं। तो P P Q Q P W O W E I I E U R R U T R double Y T R Y Y R E Q U O I P R O U P I. ठीक है, W O Q R U R R T U Y E Y T R U Q U I T T R Y P Q S E D S D E R K K P D F F D S W E L W E R Y K S D S W U P Q P O U R R E T U T K E I O W A L P Q O R U. इसका हमें सेवन डे में टाइप करना है। सिक्स फाइव फिफ्थ डे में इसको टाइप करना है, सिक्स डे में इसको टाइप करना है और सेवन्थ डे में इसको टाइप करना है। और इससे पहले मैंने चार चार टाइप की मैंने पिछले वाले वीडियो में बता चुका है। अब हम इसे Keyboard के माध्यम से समझेंगे। तो Keyboard के माध्यम से देख रहे हैं तो A S D F G F J K L semicolon, ये जितने भी alphabet आते हैं और एक ये चिन्ह आता है जिसके पंचुएशन कहते हैं, इस चिन्ह को क्या कहते हैं, पंचुएशन। कुछ कुछ तो ये भी नहीं जानते हैं कि इस चिन्ह को जो है हम सब सेमी कोलन कहते हैं, सेमी कोलन, सेमी कोलन कहते हैं। और इसे हम पंचुएशन कहते हैं। पंचुएशन मतलब क्या होता है? पंचु A T I O N, punctuation means होता है चिन्ह। पंचुएशन मतलब क्या होता है? चिन्ह होता है, ठीक है। इस आ, इस alphabet को अभी हम Keyboard के माध्यम से समझेंगे। इसे कहते हैं होम रो की, इसे कहते हैं upper row key. Upper row key में Q W E R T Y U I O P आता है, ठीक है। और होम रो में S W A S D F G F J K L semicolon आता है। चलिए अब हम इसे Keyboard की मदद से टाइप भी करना सीखेंगे Keyboard के साथ, ठीक है। तो चलते हैं अपनी Keyboard की तरफ। जैसा कि दोस्तों हम आ गए अपनी Keyboard की ओर। अब हम टाइप करेंगे upper row key की। तो upper row key में कौन से की आ रहे हैं, तो Q W E R T Y U I O P, ठीक है। अब हम इसे टाइप करना सीखेंगे Lesson wise, ठीक है। तो पहले हम फिंगर रखेंगे ए एस डी एफ, ठीक है, फिर सेमी कोलन एल के जे। तो हमने होम रो पे फिंगर रख दिया क्योंकि हम जब भी टाइप करते हैं तो पहले होम रो पे फिंगर रखते हैं, ठीक है। अब हम टाइप करेंगे लेफ्ट हैंड की इधर क्यू को डब्ल्यू ई आर टी, ठीक है, इस फिंगर से जो है टी और आर कमांड करना है। फिर राइट हैंड की इधर P O I U Y U, ठीक है, इससे वाई और यू को कमांड करना है। चलिए जिसे हम फिफ्थ डे करेंगे वो कौन सा की होगा, तो Q W E R T R space P O I U Y U space. फिर से कर लेते हैं Q W E R T R space P O I U Y U space. हमने इसे कर लिया टाइप। अब हम इसका रिवर्स करेंगे, जो सिक्स्थ दिन लिखा है, सिक्स डे लिखा थे करने के लिए, तो वो करेंगे इसका रिवर्स। तो रिवर्स में कौन सा alphabet को टाइप करेंगे, तो T R E W Q space Y U I O P space. फिर से कर लेते हैं T R E W Q space Y U I O P, ठीक है। अब हम स्पीड में करेंगे फिफ्थ फाइव डे को भी और सिक्स डे वाले को भी, सिक्स डे वाले alphabet को भी। तो चलिए Q W E R T R P O I U Y U, फिर T R E W Q P O I U Y U, फिर Q W E R T R, फिर P O I U Y U, T R E W Q Y U I O P, ठीक है। फिर हमने सेवन डे में बताया था प्रैक्टिस करना कुछ alphabet को, जो होम रो की में जितने भी alphabet आते हैं इससे बनाए गए two letter, three letter, fourth letter word को type करना, जो सेवन डे में type करना है आपको। चलिए अब हम उसे भी करके दिखाते हैं। फिर से फिंगर रख लेंगे ए एस डी एफ पर होम रो में, फिर सेमी कोलन एल के जे पर। तो चलिए दोस्तों फिर से हम वो Typing करेंगे वन लेटर, टू लेटर और थ्री लेटर वर्ड को। तो चलिए P Q Q P W double O E I I E R R T R double Y T R Y Y R E Q U I O P R O U P I P R O W O Q W O Q R U R R T U Y E Y T R U, फिर उसके बाद Y T Y Y T sorry Y T R U Q U I T T R Y P Q S E D S D E R K P D F F D S W, ठीक है, E L W E R Y K S D S W U P Q P A double R R E T U U T K E I O W A L P Q O U R. जैसा कि आपने देखा कि इसमें जो है कुछ कुछ वर्ड एस से भी हैं, ए होम रो के भी हैं, एस ए डी के भी यूज किया गया है। तो जिसने भी मेरा पिछले वाला नहीं देखा है उसमें मैंने होम रो के बारे में पिछले वाले वीडियो में होम रो के बारे में बताया था, आप उसे देख लें। तो चलिए एक बार हम फिर से स्पीड की तरफ से टाइप करते हैं। T R Y Y R E Q U I O P R O U P I P R O W O Q R U R R T R Y E Y T sorry Y T R U Q U I T T R Y P Q S E D S D E R K P D F F D S S W E L W E R Y K S D S W U P Q P O U R R E T U T K E I O W A L P Q O U R. जैसा कि मैंने देखा जैसा कि देखा आपने कि मैंने upper row key की किस तरह से प्रैक्टिस की है, उसी तरह आपको भी करना है अपने keyboard पे बिना किसी monitor के और laptop के। तो चलिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, जिससे हम और भी Typing के ऊपर वीडियो बना सकें। तब तक के लिए जय माहिष्मती, धन्यवाद।